आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी ऐतिहासिक ऑटोमोबाइल कंपनी के बारे में, जो दूसरी कंपनियों की तरह गाड़ी बनाना तो जानती है, लेकिन गाड़ी बेचना नहीं जानती। एक ऐसी ऑटोमोबाइल कंपनी के बारे में जो आधी दाल पर सॉरी, आधी रोटी पर दाल लेने के लिए मशहूर है। एक ऐसी कंपनी के बारे में जो एक बड़ा सा इवेंट ऑर्गेनाइज करके गाड़ी तो लॉन्च करना जानते हैं, लेकिन गाड़ी में वेरिएंट्स डालना और वेरिएंट्स के अंदर फीचर्स डालना भूल जाते हैं और फिर सर पे हाथ रखकर भी यही बैठे होते हैं कि गाड़ी क्यों नहीं बिक रही है। एक ऐसी कंपनी के बारे में जो अपनी स्ट्रेटजीज को लेकर इतनी कंफ्यूज्ड है कि धोती मुंह है लेकिन हाथ पहुंच लेती है, तैयार डबल बेड करती है लेकिन जमीन पर सो जाती है। मुझे लगता है अब इंट्रोडक्शन को यहीं रोक देना चाहिए, वरना वीडियो के लिए कंटेंट ही नहीं बचेगा। हम बात करने वाले हैं Citroen कंपनी के बारे में। आप देख सकते हैं कि नाम में ही इतना कंफ्यूजन है कि बैठना है कि भागना है, समझ ही नहीं आता। मेरा मानना है कि अगर लक्षण सही नहीं हो तो आइटम अंदर से सील पैक निकलेगा, ऐसी उम्मीद नहीं करनी चाहिए। मेरा मतलब डिलीवरी बॉय और उसके बॉक्स से बिल्कुल भी नहीं था। अद्धार्थ कवि कहना चाहते हैं कि ये कंपनी 2020 में इंडियन मार्केट में एंटर करने का सोच रही थी, लेकिन अफसोस ये सोचते ही रह गए और कोरोना इनसे पहले एंटर हो गया। उस समय पर लोग बाग गाड़ियों के शोरूम तक पहुंचना तो बहुत दूर की बात है, अपने गैराज में खड़ी गाड़ी तक नहीं पहुंच पा रहे थे। तो 2020 में तो इनके मन में रह गई टीस, लेकिन 2021 में पूरे कॉन्फिडेंस और एक्साइटमेंट के साथ में इन्होंने अपना पहला प्रोडक्ट सी फाइव हवा क्रॉस लॉन्च किया। इस गाड़ी की खासियत ये थी कि इसमें चार टायर्स, प्लेटफॉर्म, एक इंजन, चार सीट्स के साथ में कंपनी ने छत भी दे रखी थी ताकि आपको डायरेक्ट धूप ना लगे। शायद कंपनी ने सोचा कि इतना कुछ तो दे दिया इस गाड़ी में, चलो इस गाड़ी के प्राइसेस 30 लाख से 32 लाख एक्स शोरूम रख देते हैं। लेकिन अफसोस इसी सेगमेंट की दूसरी गाड़ियां जो इससे लाखों रुपए कम में मिल रही थी, उनमें इससे 3 करोड़ गुना ज़्यादा फीचर्स मिल रहे थे। इसलिए लोगों ने सी फाइव हवा क्रॉस के खिलाफ वैक्सीन लगवा ली और इसको घर लाने से मना कर दिया। डॉली के टपरे पर बैठे हुए एक सज्जन ने मुझे एक बार बताया था कि जो अपनी पहली गलती से सीख जाता है वही समझदार होता है। अद्धार्थ कवि कहना चाहता है कि इस कंपनी ने ठीक एक साल बाद इस गाड़ी का फेसलिफ्ट लॉन्च करा। जनता में खुशी की लहर दौड़ गई ये सोच के कि शायद इस बार भर भर के फीचर्स मिलेंगे, लेकिन अफसोस ये उतनी की उतनी ही खाली थी। उल्टा इस गाड़ी के तीन लाख रुपए प्राइसेस बढ़ा दिए गए थे, अब ये करीब साढ़े छत्तीस लाख रुपए की मिल रही थी। लेकिन अफसोस इसमें साढ़े छत्तीस फीचर्स भी नहीं थे, इसलिए इतिहास ने फिर करवट ली और इस गाड़ी के साथ वही हुआ जो पहले हुआ था, ये फिर नहीं चली। बीतते समय के साथ चीज़ें बदली और किसी भले इंसान ने Citroen कंपनी के कान में जाके बोला कि भाई इतनी महंगी नहीं, थोड़ी सस्ती गाड़ी लॉन्च करो भाई। उसके बाद तो मानो इस कंपनी की पूरी की पूरी स्ट्रेटजी ही बदल गई हो। इन्होंने कम बजट में एक गाड़ी को लॉन्च करा जिसका नाम रखा गया सी थ्री। लेकिन शायद इन्होंने उस भले इंसान की पूरी बात नहीं सुन पाई थी। इन्होंने सस्ती गाड़ी तो लॉन्च कर दी, लेकिन वेरिएंट्स और वेरिएंट्स में फीचर्स डालना फिर भूल गए। तो यहाँ से हमें सीखने को मिलता है कि अगर कोई इंसान कोई बात कह रहा है तो हमें पूरी जरूर सुन लेनी चाहिए। इसलिए वीडियो छोड़कर मत जाना, पूरा जरूर देखना, तुम लोगों को कसम है। इस गाड़ी की खासियत ये थी कि इस गाड़ी में मिलने वाले फीचर्स इससे तीन लाख रुपए सस्ती रेनो क्विड में भी मिल जाते थे। इनफैक्ट क्विड में ज़्यादा फीचर्स हैं। और गजब की बात यह है कि रेनो कंपनी भी एक फ्रेंच कंपनी है।
अगर मैं इस गाड़ी को कंपेयर करने लगूं इसी की सेगमेंट की दूसरी गाड़ियों से तो सी थ्री पक्का आत्महत्या कर लेगी। अब तक तो मानो जैसे गलतियाँ करना एक आदत बन चुकी थी। सी फाइव हवा क्रॉस और सी थ्री की लो सेल से मन नहीं भरा तो सी थ्री के इलेक्ट्रिक वर्जन को लॉन्च किया गया, जिसमें गलती नहीं, गलतियों का भंडार था। यह गाड़ी करीब साढ़े तेरह लाख से सवा चौदह लाख रुपए तक की मिलती है on road. C three petrol में जितने कम फीचर्स दिए गए थे, उससे भी ज़्यादा कम फीचर्स इस इलेक्ट्रिक वर्जन में दिए जा रहे थे, जबकि इसके प्राइसेस बहुत ज़्यादा थे अपने कॉम्पिटिशन के हिसाब से। जिस तरह से इस गाड़ी में फीचर्स के अते पते नहीं थे, सुबह से शाम हो गई लेकिन एक फीचर भी नहीं मिला। उसी तरह से इस गाड़ी में रेंज भी काफ़ी कम क्लेम की गई थी 320 किलोमीटर की, जबकि लाखों रुपए कम में मिलने वाली टाटा टियागो जो करीब साढ़े दस लाख से साढ़े बारह लाख रुपए की ही मिल जाती है, उसमें 315 किलोमीटर की रेंज मिलती थी। और साथ में फीचर्स की बात करें तो टियागो सदियों आगे थी इलेक्ट्रिक सी थ्री से। इसी तरह से टाटा पंच इलेक्ट्रिक भी करीब पौने बारह लाख रुपए से साढ़े सोलह लाख रुपए की ऑन रोड मिल जाती है, जिसमें रेंज करीब 315 किलोमीटर से 421 के आसपास क्लेम की जाती है। और फीचर्स की बात करूं तो टाटा पंच तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आगे है इलेक्ट्रिक सी थ्री से। इस इलेक्ट्रिक सी थ्री के कीर्तिमान यहीं खत्म नहीं होते। इस गाड़ी में सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ग्लोबल एनकैप में इस गाड़ी ने ज़ीरो स्टार्स स्कोर किए हैं। चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए वन स्टार और एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए ज़ीरो स्टार। इससे अच्छी तो हमारी मारुति है भाई। मारुति की सबसे सस्ती गाड़ी ऑल्टो के टेन ने भी टू स्टार स्कोर कर रखे हैं। वैगनार, स्विफ्ट, एस्प्रेसो, इग्निस जैसी गाड़ियों ने भी वन स्टार स्कोर कर रखा है, जबकि आप लोग जानते हो कि मारुति की गाड़ियों की बिल्ड क्वालिटी कितनी शानदार होती है। खबरदार मारुति, संभल जाइए, आप लोगों को कंपटीशन देने के लिए भारत की धरती पर कदम रख चुकी है Citroen कंपनी। इसकी गाड़ियों में सेफ्टी फीचर्स होने के बावजूद भी ये ज़ीरो स्टार स्कोर करने की हिम्मत रखती है। क्या आप में है इतनी हिम्मत? लगता है सबसे मजबूत बिल्ड क्वालिटी का थर्माकोल से बना हुआ ताज अब ज़्यादा दिन मारुति के सर पर टिकने नहीं वाला। दिल्ली के वड़ा पाव खाने के लिए मैं एक बार लाइन में लगा हुआ था, तभी एक सज्जन ने मुझसे एक नई और बड़ी अनोखी बात कही कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। शायद उस समय पर Citroen कंपनी का कोई सदस्य वहां पर खड़ा हुआ था, उसने अपने सीनियर्स को जाके ये बात बताई। उसके बाद Citroen कंपनी ने एक नई गाड़ी लॉन्च करने का फैसला लिया जिसका नाम रखा सी थ्री हवा क्रॉस। मुझे लगता है कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है, किसी ना किसी ने Citroen की फिरकी ले ली है ये बताकर कि ये 2024 नहीं 1924 चल रहा है। शायद इसलिए ही Citroen की गाड़ियों में फीचर्स देखने को नहीं मिलते। आज के टाइम पर सी थ्री हवा क्रॉस करीब सवा ग्यारह लाख रुपए से शुरू होकर सोलह लाख दस हज़ार रुपए की ऑन रोड मिल जाती है, जबकि फीचर्स के मामले में इसमें कुछ भी नहीं मिलता। सोलह लाख रुपए में मिलने वाली गाड़ी में हेलोजन हेडलैम्प्स दिए गए हैं, जबकि आज के टाइम पर इससे आधे बजट में आपको एलईडी हेडलैम्प्स या फिर प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स तो मिल ही जाते हैं। और ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, ऐसे हजारों एग्जाम्पल इस गाड़ी में से निकल सकते हैं, लेकिन मेरा काम यही थोड़ी है यार एग्जाम्पल निकालता फिरूं मैं। अगर मैं कॉम्पिटिशन की बात करूं तो अर्टिगा जैसी गाड़ी दस लाख रुपए से शुरू होकर सवा पंद्रह लाख रुपए तक की मिल जाती है ऑन रोड। रेनो ट्राइबर काफ़ी सस्ती मिल जाती है पौने सात लाख से सवा दस लाख रुपए तक की ऑन रोड। इसके अलावा अगर आप डीजल गाड़ी लेना चाहते हैं फैमिली के लिए सेवन सीटर, तो किया कैरेंस मिल जाती है प्रेस्टीज मैनुअल ट्रांसमिशन सोलह लाख सत्तर हज़ार रुपये का ऑन रोड, जिसमें फीचर्स के मामले में सी थ्री एयरक्रॉस को अगर पाँच बार लपेटा जाए तब भी बराबर नहीं बैठेगी। थ्री स्टार सेफ्टी मिलती है छः एयरबैग्स के साथ में।
इतने पैसों में जब दूसरी कंपनीज भर भर के फीचर्स दे सकती हैं तो सी थ्री हवा क्रॉस में सिर्फ हवा भर के क्यों दी जाती है? आज की बात छोड़ो, ये कंपनी तो मुझे शुरुआत से ही कंफ्यूजन में लगती है। करीब 100 साल पुरानी फ्रेंच कंपनी है ये। इन 100 सालों में ये बारह बार अपने लोगो बदल चुकी है। और बात यहाँ नहीं है, बात यहाँ है कि जो लोगो आज की तारीख में ये लोग यूज़ कर रहे हैं, सबसे पहले भी वही लोगो यूज़ कर रहे थे, तो फिर बाकी ग्यारह बार लोगो क्यों बदला? ये वीडियो किसी को बदनाम करने के लिए या किसी की फीलिंग्स को ठेस पहुंचाने के लिए नहीं बनाया गया है। यहाँ पर फैक्ट्स पर बात की गई है, बस बात थोड़ी मजाकिया वे में की गई है। इस कंपनी को अगर इंडियन मार्केट में सर्वाइव करना है तो उन्हें काफ़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, वो भी हर किसी फील्ड में। बाकी आप लोग कमेंट कर कर जरूर बताइएगा कि इस वीडियो में कही गई बातों से आप लोग सहमत हैं या नहीं। इसके अलावा Citroen कंपनी को किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए, आप लोगों का क्या कहना है, कमेंट कर कर मुझसे शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो में तो बस इतना ही। अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।